मूर्ख हिरन और बाग थे एक दूसरे का साथ देते थे किसी भी मुसीबत में पढ़ते तो एक दूसरे का साथ दे कर वह मुसीबत से निकलते उसी जंगल में एक बाग भी रहता था और वह बाग जहां पर रहता था वहां पर बहुत अच्छी घास थी हर्याली थी क्योंकि उसके गुफा के पास खाने नहीं जाता था एक दिन बाग बाहर गया था उसी वत वह दोनों हिरण उस जगह पर आ गई और घास खाने लगे और दोनों बहुत ही खुश थेक यो कि उनको हरे भरे घास खाने को मिल रही थी वह दोनों आराम से घास खाकर वहां से चले गए और थोड़ी देर में बाग वापस आकर देखा तो उसे मालूम चल गया कि जरूर हो नहों यहां से किसी ने घास खाई है फिर उसने सोचा अगले दिन बाग इस गुफा में चुपकर बैठा रहा और हिरण वही पर घास खाने के लिए आ रही थी तभी दूसरी हिरण ने बोला अब वहां पर मत जाओ क्योंकि होना हो बाग को जरूर पता चल गया होगा कि हमने वहां से घास खाया है जो समझदार हिरण थी वहां वहां पर घास खाने के लिए गई ही नहीं और जो मूर्ख हिरण वहां पर घास खाने के लिए गई जब वहां घास खा रही थी तभी पीछे से बाग उसको पकड लेता है और दबोच कर मार कर खा लेता है ऐसे और कहानियों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करे गर्भवती हिरन का बच्चा और शेर का हमला गहरे जंगल में गर्भवती हिरन अपने लिए घर की खोच कर रही थी उसके बच्चे का जन्म होने वाला था वह सुरक्षित स्थान धून रही थी हिरन जंगल में इधर उधर ढून रही थी कि तभी उस पर शेर का ध्यान जाता है शेर धीरे धीरे हिरन के पास आने लगता है उसके आंकों में खत्रे की चमक दिखाई दे रही थी तभी हिरन के पेट में जोर से हलचल शुरू हो जाती है अरे अरे क्या हुआ मेरे बच्चे आसपास कोई खत्रा देख लिया क्या तुमने अरे पर यहां तो मुझे कोई नहीं दिखाई दे रहा तुम घबराओं मत शान्त हो जाओ हिरन आसपास अच्छे से देखती है तो उसे शेर दिखाई देता है यहां तो शेर है, इसलिए तो मेरा बच्चा घबरा गया, कैसे भी करके इस शेर से जान बचानी होगी हिरन थोड़ी दूर नजर डालती है, तो उसे एक घनी घास की लंबी-लंबी जाडिया दिखाई देती है, फिर क्या हिरन पूरी ताकत से भागते हुए उस जाडियों में घुज जाती है, देखते ही देखते हिरन शेर की आंखों से ओजल हो जाती है, भाग कर कहा चुकोगी तुम हिरन एक न एक दिन तुम मेरे हाथ लगी जाएगी। दाना ढूंढा, लेकिन कहीं भी नहीं मिला, वह निराश हो गई, लेकिन फिर भी हार नहीं मानी, फिर उसने एक कच्चुआ को देखा, जो पानी के पास बैठा था, चिडिया ने कच्चुए से अपनी मुश्किल सुनाई और कहा, क्या आप मुझे थोड़ा दाना दे सकते हैं, कच्चुआ ने मुस्कुराते हुए उसे दाना दिया, चिडिया ने उसकी मदद के लिए उसे धन्यवाद कहा, और अपने बच्चों के साथ दाना खिलाया, अगले दिन चिडिया दाना की ताला है, लेकिन उसे वापस से दाना न मिला, तो इसलिए वो बाजार में गर के लिए निकली, और घर पहुँच कर उसने ओमलेट बनाया, और अपने बच्चों को खिलाया, इस कहानी से हमें ये सिखने को मिलता है, कि हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, और मुश्किल समय में साथ देना चाहिए, एक जंगल में बहुत ही सुन्दर और बड़ा शेर रहता था, उसका नाम सिंहासन था, सिंहासन बहुत ही शक्तिशाली और विशाल था, और उसका राजा तो सभी जंगली जानवर भी मानते थे, एक दिन जंगल में बहुत तेज हवा चल रही थी, और बादल आसमान में घे शेर लिये थे। शेरों का समराट सिहासन भी आसमान की ओर देख रहा था। उसने महसूस किया कि जल्दी ही बारिश होने वाली है। शेर का माहौल सुहावना हो गया। शेर ने अपने साथियों के साथ बारिश का आनंद लिया और उन्होंने देखा कि उनके जंगल में सभी जीवन धारा बह रही है। बारिश के बाद सिहासन ने अपने राज्य को और भी सुन्दर बनाने के लिए उद्यम शीलता से काम किया उसका जंगल एक सुन्दर, हरित और खुशहाल स्थान बन गया। इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि सही समय पर सही निर्णय लेना और अपने परिस्थितियों के अनुसार उचित क्रियाएं करना हमेशा महत्वपूर्ण होता है। उठ नामक दोस्त को देखकर खरगोश ने पूछा, तुम हमेशा इतने सुस्त क्यों रहते हो उठ भहिया। उठ मुस्कराए और बोले, बिल्कुल, खरगोश भहिया, मैं तो सारा दिन आराम से बिताना पसंद करता हूँ। खरगोश ने हस्ते हुए कहा, लेकिन दोस्त, जीवन में कुछ करने के लिए हमें मेहनत भी करनी पड़ती है। तब एक बूंदराज शेर ने उनसे मिलकर कहा, तुम दोनों सही कह रहे हो, जीवन में मेहनत का महत्व है। फिर, तीनों ने मिलकर एक योजना बनाई, कि वे समुद्र के किनारे पर एक साथ खेती उन्ट ने अपनी मेहनत से बड़ी उन्टों की जमीन को खेत में बदला, खरगोश ने छोटे पौधों को सुरक्षित रखा, और शेर ने अपनी शक्ती का उपयोग करके बड़े पेडों को उगाने में मदद की। धीरे धीरे उनकी मेहनत फल देने लगी। समुद्र के कि जिखने को मिलता है कि मेहनत, साजेदारी और दोस्ती से ही हम अच्छा और स्मृध्य भरा जीवन जी सकते हैं। दूसरा सवाल था, जंगल का सबसे शक्तिशाली कौन है? तीसरा सवाल था, कौन वह जानवर है जो सबसे अधिक बुद्धिमान है? और चौथा सवाल था, कौन वह है जो जंगल के प्राणियों की रक्षा कर सकता है? ये सवाल जंगल के सभी जानवरों को चिंतित कर दिया वे सभी शेर राजा के पास गए और उनसे सवालों के बारे में पूछा शेर राजा ने ध्यानपूर्वक सुना और फिर अपने युवा बच्चों को बुलाया उन्होंने उनसे कहा आज जंगल के लिए एक नया राजा चुनने का समय आ गया है यह चार सवाल हमें उस व्यक्ति को ढूंडने में मदद करेंगे जो सबसे उपयुक्त है शेर राजा के बच्चों ने विचार किया और फिर सभी मिलकर उन्हें जवाब दिया उन्होंने बताया कि जंगल का असली राजा उसी शेर राजा के पुत्र होगा जो सबसे शक्तिशाली हो, सबसे बुद्धिमान हो और जो जंगल की सभी जानवरों की रक्षा कर सके शेर राजा ने अपने बच्चों को सुना और उन्हें सराहा तुमने सही जवाब दिया है, अब तुम में से एक नया राजा बनेगा इस तरह शेर राजा अपने पुत्र को नया राजा बनाने का निर्णय किया उसके पुत्र ने अपनी जिम्मेदारी को स्विकार किया और जंगल का नया राजा बनकर जंगल के लिए नित्रत्व किया बहुत समय पहले के एक जंगल में एक बहादुर और शक्तिशाली शेर रहता था इसका नाम सिंबा था सिंबा जंगल का राजा था और उसका प्रभाव जंगल के सभी प्राणियों पर शांदार था सिंबा जंगल का सबसे बड़ा और सबसे शूरवीर जानवर था उसकी माता ने उसे बच्चपन से ही शिक्षा दी कि वह जंगल का सच्चा राजा है और अपने जंगल की रक्षा करने का कर्तव्य है एक दिन जंगल में एक बड़ा समस्या उत्पन्न हुई एक दुष्ट शेर आया जंगल में और अन्य जानवरों को परेशान करने लगा सिंबा ने तुरंत उस दुष्ट शेर के सामने आकर खड़ा होने का निर्णाय लिया एक महायुद के बाद सिंबा ने उस दुष्ट शेर को हराया और जंगल को पुनह शांती मिली सिंबा ने दिखाया कि शांती और सदगुण से भरी जीवन शेली ही वास्तविक राजा को बनाती है बहुत समय पहले की बात है एक जंगल में एक शक्तिशाली शेर रहा करता था उसे भूख लगती तो वह शिकार पर निकलता और जो जानवर उसके सामने पढ़ जाता उसका शिकार कर वह अपनी भूख मिटाता था जंगल के सभी जानवर उससे डरते थे एक दिन शेर ने एक बकरी का शिकार किया जब वह उसे खाने लगा तो उसकी नुकिली सींगों से बुरी तरह घायल हो गया उसे बहुत क्रोधाया और उसने तै किया कि जंगल में सींगो वाले जानवरों के लिए कोई जगह नहीं है उसने पूरे जंगल में ये घोशना करवा दी कि सींग वाले सभी जानवर जंगल छोड़ कर चले जाए ये घोशना सुनकर बेचारे सींग वाले जानवर क्या करते सब में शेर का भय था इसलिए जंगल छोड़ कर जाने की तैयारी करने लगे उस जंगल में एक खरगोश भी रहता था जब उसने भी शेर की घोशना सुनी तो डर के मारे सारी रात सो नहीं पाया अगली सुबह सींग वाले सभी जानवर जंगल से जाने लगे उनमें से कई खरगोश के मित्र भी थे खरगोश आखिरी बार अपने मित्रों से मिलने गया जब वह उनसे मिलकर वापस लोटने लगा तो उसे धूप में अपनी परच्छाई दिखाई पड़ी परच्छाई में जब उसने अपनी लंबे कानों को देखा तो डर गया उसने सोचा कि कहीं मेरे लंबे कानों को शेर सींग न समझ ले यदि उसके ऐसा समझ लिया तो फिर चाहे मैं उसे कितना ही क्यों न समझाऊं वह मेरी बात नहीं मानेगा बे मौत मरने से अच्छा है कि मैं भी जंगल छोड़ कर चला जाऊं उसके बाद बिना देर किये उसने भी जंगल छोड़ दिया इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है समझदारी इसी में है कि अपने शत्रूओं को ऐसा कोई अवसर न दिया जाए कि वह आप पर या आपकी प्रतिष्ठा पर आघात कर सके